નિવૃત્તિ બાદ ભારતીય થલસેનાની કમાન જનરલ નરવણેને સોંપવામાં આવી છે. દેશના અઠ્યાવીસમાં આર્મી ચીફ બનેલા સેના પ્રમુખ જનરલ મનોજ મુકુંદ નરવણે સાથે અમારા સંવાદદાતાએ ખાસ વાતચીત કરી, આવો સાંભળીએ.
सीडीएस के ऐलान के साथ ही 2020 में सैन्य क्रांति का आगाज हो चुका है और इस सैन्य क्रांति में एक बहुत अहम रोल रहने वाला है new army chief general Manoj Mukund Naravane का हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले तो नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।
आपको भी।
Thank you sir. और 135 करोड़ भारतीय इस वक्त ये जानना चाहते हैं कि उनके जनरल का के पहले दो दिन कैसे रहे हैं, कैसे रहे आप सर?
<clears throat> पहले दो दिन बहुत अच्छे रहे हैं। इन दो दिनों में मैंने ये सोचा है कि सबसे पहले मुझे किस पर ध्यान देना चाहिए और सबसे पहले तो हम इसी पर ध्यान देंगे कि हम हमारी फ़ौज जो है वो ऑपरेशंस के लिए हमेशा तैयार रहे और जो भी चैलेंज है या थ्रेट है उससे हम निपट सकें।
सर, मैं यहाँ पर जनरल रावत के दो स्टेटमेंट्स लेके आना चाहती हूँ क्योंकि आपने ऑपरेशंस की बात यहाँ पे की है। एक तो उन्होंने कहा कि एलओसी पर सिचुएशन क्रिटिकल है और किसी भी इवेंचुअलिटी के लिए तैयार रहना चाहिए। दूसरा उन्होंने कहा था जुलाई के महीने में कि हम पीओके और अक्साई चिन पर एक्शन के लिए तैयार हैं अगर हमें पॉलिटिकल निर्देश आता है तो। आप ऑपरेशंस की बात कर रहे हैं, आप प्रिपेयर्डनेस की बात कर रहे हैं, आप इन दोनों स्टेटमेंट्स को कैसे रिव्यू करते हैं?
एलसी के ऊपर हमेशा सिचुएशन जो है थोड़ा सा टेंशन का ही रहता है, तनाव तो हमेशा रहता है, फायरिंग और सीज फायर वायलेशन होते रहते हैं वहाँ पे। जो टेररिस्ट है, टेररिस्ट के कैंप, लॉन्च पैड सरहद के उस पार हैं। टेररिस्ट लगातार कोशिश करते रहते हैं कि वो हमारे एरिया में आए और कुछ आतंक मचाए। तो उस तरीके से देखा जाए तो एलसी तो एक्टिव है ही।
पाकिस्तान ने, आपने ये कहा कि इंडिया के पास राइट टू सेल्फ डिफेंस है और हम प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स कर सकते हैं। उस पर पाकिस्तान ने कहा ये स्टेटमेंट बहुत ही गैर जिम्मेदाराना है और इंडिया को बालाकोट मिस एडवेंचर जैसी कोई भी कोशिश नहीं करनी चाहिए। आपका रिस्पॉन्स?
भविष्य में क्या हम करते हैं या नहीं करते हैं इसके बारे में इस वक्त हम नहीं कह सकते। जो उस वक्त स्थिति होगी, क्या घटना घटती है और उस पर हमने किस प्रकार का एक्शन लेना है वो हम उस वक्त ही सोचेंगे। उसके बारे में हम इस वक्त स्पेकुलेट नहीं करेंगे।
My second last question to you sir, आपका एक स्टेटमेंट था, आपने कहा हम वेस्टर्न बॉर्डर पर बहुत फोकस करते हैं, हमें नॉर्दर्न बॉर्डर पर भी फोकस ध्यान देने की ज़रूरत है। चाइना को लेकर आपका क्या प्लान है? क्योंकि अगर मैं ऑन पेपर बात करूं तो चाइना का डिफेंस बजट हमसे करीब करीब तीन गुना है। हथियारों के मामले में भी पाकिस्तान, माफ़ कीजिएगा, चाइना की जो सेना है वो हिंदुस्तान की सेना से कई गुना आगे दिखाई देती है। उसको लेकर, चाइना को लेकर क्या प्लान है आपका?
देखिए, हमारे दो बॉर्डर तो है ही, एक वेस्ट में और एक नॉर्थ में। और नॉर्थर्न बॉर्डर्स जो है, जो जे एन के लद्दाख से लेकर पूरा इंडिया का नॉर्थ लेकर नॉर्थ ईस्ट तक जाता है, वो तकरीबन चार हज़ार किलोमीटर है। और इस बॉर्डर पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी था और ये कार्रवाई कि इसके ऊपर हम थोड़ा ध्यान दें, वो अभी नहीं लेकिन पिछले दो चार साल से चल रहा है। और इसके तहत हम हमारे बॉर्डर एरियाज़ में हमारी जो काबिलियत है उसको बढ़ा रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, रोड बना रहे हैं, जिससे कि जो भी कार्रवाई हमने करनी है उसमें हम ज़्यादा सक्षम रहेंगे।
सेना के मॉडर्नाइजेशन को लेकर भी आपने कहा, आपका प्लान क्या है सर? मैं यहाँ पे दो तीन एग्जांपल्स आपके सामने रखना चाहती हूँ। जैसे आर्मी ने बुलेट प्रूफ जैकेट की बात अब से करीब 11 साल पहले उठी 2008 में, अब आकर उनकी डिलीवरी स्टार्ट हुई। या फिर एक आप ही लोगों की रिपोर्ट थी जिसने ये कहा कि 2015 से 17 के बीच में करीब 144 डील्स थे जो जिनमें से सिर्फ 8 टू 10 परसेंट ही तय समय में पूरी हो पाई। आप आप उस चैलेंज को कैसे देखते हैं?
अभी वो जो है जो है ये पुरानी बातें हैं। अभी वो आज के ज़माने में आज जो सिचुएशन है वो वैसे नहीं है। गवर्नमेंट ने कई इनिशिएटिव लिए हैं, कई फाइनेंशियल पावर्स वाइस चीफ को डेलीगेट की की गई हैं तीनों सर्विसेज की, और उस डेलीगेशन से काफ़ी फ़र्क पड़ा है। और चाहे बुलेट प्रूफ जैकेट हो चाहे एमुनिशन हो, वो बहुत ही जल्दी आ रहा है आर्मी में। और दो तीन साल नहीं बल्कि चार छः महीने में जो प्रोक्योरमेंट की प्रक्रिया है वो पूरी हो रही है।
अच्छा, बस ये मेरी एक तस्वीर आपको दिखाना चाहती थी। इस तस्वीर पे बहुत चर्चा हो रही है। इस ट्रिनिटी को लेकर बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं, आप मिले भी हैं इन लोगों से। इस तस्वीर को देखकर आपके क्या फीलिंग्स हैं? देखिए, मेरा मिलिट्री क्वेश्चन नहीं है ये, क्योंकि 135 करोड़ इंडियंस इस तस्वीर को देखकर काफ़ी गदगद होते हैं।
नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है और ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और ये सबको एक, एक प्रेरणा होनी चाहिए कि हम भी कैडेट से लेकर चीफ ऑफ आर्मी, नेवी और
और आपके मेट्स हैं ये?
और जहाँ तीनों मेरे कोर्समेट हैं और आर के सिंह और मैं तो एक ही स्क्वाड्रन में थे एनडीए में, और करमवीर और मैं हम एक दूसरे को बचपन से जानते हैं, ना सिर्फ एनडीए से लेकिन उससे पहले भी।
गजब की केमिस्ट्री देखने को मिलने वाली है।
ज़रूर, आप देखते रहिए।
चलिए देखते रहिए। तो आप हमसे कुल मिला के कह रहे हैं कि पिक्चर तो अभी बाकी है, अभी तो सिर्फ ट्रेलर आपने देखा है। Thank you so much sir, I wish you lots of luck, have a great 2020।
Thank you very much. Thank you.
तो ये थे जनरल नरवणे, साफ तौर पर पूरे तरीके से कॉन्फिडेंट, एक नए आगाज की बात सर कर रहे हैं, एक नए अध्याय की बात यहाँ पर कर रहे हैं। तो आप भी बस देखते जाइए, जैसा कि जनरल साहब ने कहा। कैमरा पर्सन स्वामी के साथ अदिति त्यागी, जी मीडिया के लिए दिल्ली से।